फांड फाड़ने का तरीका। अब मैंने बोला F A N D fund, और आपको क्या सुना? जी डबल डैश डी। वो ही फाड़ने का तरीका क्या है? इनकी दुकान के अंदर खड़ा बाल है, वो खड़ा बाल बिठाना कैसे है, इस बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। आपको ये वीडियो पूरी समझ में आ गई तो जिंदगी में चवन्नी छाप आपके साथ घर तो क्या आएगा, जिंदगी में कभी मोबाइल पे फोन भी नहीं करेगा, ना लैंडलाइन पे फोन। हेलो साथियों, मैं अमरदीप कादियान, नमस्ते, प्रणाम, सलाम अलैकुम, सत श्री अकाल, जय मसीह की, राम राम जी, जय माता की, जय हिंद, जय भारत। साथियों, आपका स्वागत है डिसेंट फैमिली में। जय ससुराल वालों की। साथियों, आज हम बात करेंगे कि चवन्नी छाप की फांड कैसे फाड़नी है। अब मैंने बोला फांड और आपको सुना वो ही। अब अगर आपके पास पैसे नहीं है, आपका शनि भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये बैंक और एनबीएफसी कंपनी तो सौदा ही कुछ नहीं है यार। अनसिक्योर लोन में एक पंजिया केस करेंगे, पांच पैसे का उन्होंने लड़ लिया भाई। कोई दिक्कत परेशानी हो तो लाइव में आ जाना, अमरदीप कादियान जवाब दे देगा, या मैं वीडियो मैंने हर टॉपिक पे बना रखी है। एक साल में 800 वीडियो डाल चुका हूं मैं, हर विषय पे हर टॉपिक पे मैं वीडियो डाल चुका हूं। और पिछले 10 दिन से अब हमने टेलीफोनिकली भी लोगों के साथ जुड़ना शुरू कर दिया है। ये हमारी पेड सर्विस है, ये आपके स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, आप इस नंबर पे मैसेज करके भी हमारे साथ टेलीफोनिकली जुड़ सकते हैं। वहां से आपको पता लग जाएगा कि क्या प्रोसेस है। अब दिक्कत क्या आ रही है आज की डेट में, मैं कह रहा भाई इतने आदमी तो कोरोना की वजह से नहीं मरे, दूसरी वेव में भी, भी नहीं मरे, और मैं कह रहा भगवान ना करे अगर तीसरी लहर भी आ गई तो भी मुझे नहीं लगता कि कोरोना इतने आदमियों को ले जाएगा जितने इन बैंक और एनबीएफसी कंपनी के चवन्नी छापों ने लोगों को मार दिया है। नहीं मारा, मरने के लिए मजबूर कर दिया भाई साहब। लाखों आदमी आत्महत्या कर चुके हैं और करोड़ों आदमियों को आत्महत्या की कगार पे पहुंचा दिया इन आदमियों ने। ये इतना लोगों को परेशान और हरास कर रहे हैं, लोगों को अपने राइट्स नहीं पता, अपने अधिकार नहीं पता, यही कारण है भाई। मेरे को लगता है, देखो मेरी वीडियो सब देखते हैं, सारे देश में सबसे नंबर वन मेरा चैनल क्यों चला हुआ है, मैं क्यों समझता हूं कि सबसे ज्यादा क्यों चल रहा है, इतनी स्पीड से क्यों ग्रो कर रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई गलत Advice दे रहा है, कोई आदमी जो दे रहा है हम बता देते हैं उसका नाम, कुछ चवन्नी छाप भी है बीच में, लेकिन बहुत से एडवोकेट भी जुड़े हुए हैं माननीय सुप्रीम कोर्ट में जो प्रैक्टिस करते हैं, पांच पांच साल से भी जुड़े हुए हैं। लेकिन हमारा एक साल में इतना ज्यादा ग्रो करने का कारण क्या है कि मैं <clears throat> निर्भीक होके और निर्भय होके लोगों की सहायता करता हूँ। मेरे को किसी का डर नहीं है भाई, मैं तो ऑफिशियली बात बता रहा भाई साहब, कानूनी अधिकार बता रहा। हमारी ये वीडियो चौवन्नी छाप भी देखते हैं और बहुत से बैंकों के मैनेजर और रीजनल हेड भी देखते हैं, क्योंकि ये तो सारे देश में जाती है। हमने आगे एक बार वीडियो डाल दी, हम तो इसको रोक नहीं सकते। इसको मंत्री देखेगा, संतरी देखेगा, मैनेजर देखेगा, चवन्नी छाप देखेगा। अगर कोई चवन्नी छाप इसको देख रहा है तो मैं ये समझता हूँ कि चवन्नी छाप की दुकान के अंदर खड़ा बाल है, वो उसको टिकने नहीं दे रहा। और भाई कोई चवन्नी छाप देख रहा है तो बड़ा कान खोल के सुन ले, तुम्हारी दुकान के अंदर पेट्रोल के कोटन लगाए जाएँगे। ये जो दुकान में खड़ा बाल है ना, ये बैठ जाएगा फिर। अमरदीप का ध्यान आ चुका है। यूट्यूब हमारे साथ टेलीफोनिकली भी जुड़ सकते हैं, आपकी स्क्रीन पे नंबर आया हुआ है जो कि पेड सर्विस पे जलजला आ चुका है। आम और खास आदमी को उसके अधिकार बताए जा रहे हैं। इन चौवन्नी छापों से डरने की जरूरत नहीं। बहुत ज्यादा परेशान और हरास कर रहे हैं आपके साथ, तू तड़ाक पे लड़ाई झगड़े पे आ रहे हैं, गाली गलोच पे आ रहे हैं। इनको पकड़ के इनकी दुकान में पेट्रोल के कोटन लगा दो, नी कोटन है तो थोड़ा पेट्रोल वैसे ही डाल दो इनकी दुकान के अंदर। ये वहाँ से भागेंगे कुत्ते की तरह। आपके मोहल्ले में, पड़ोस में, गाँव में, तहसील में, कस्बे में, जिले में कभी जिंदगी में नहीं दिखेंगे। पाँच दिन अपनी दुकान को सेकेंगे, गरम फोया लगा के, केओ कारपिन का तेल भी लगाएँगे दुकान के अंदर, तब भी इनको आराम नहीं होने वाला। अब जब अगले दिन ये चवन्नी छाप ये खुद से गलियाँ खा के आते हैं पीछे से, इनका जो बॉस होता है उसको बोलते हैं टीम लीडर बैंकिंग की भाषा में। अब जब वो उससे पूछेगा अगले दिन, वो कहेगा यार मेरी तो दुकान में जलन हो रही भाई, तू ना चला जाइए उसके पास, वो तेरी दुकान में ही पेट्रोल के कोटन लगा देगा, फिर कभी क्या कहा नहीं था। इनका इलाज ये है। और ऑफिशियली इलाज क्या है, इनके पास राइट्स का है, इनका जन्म कहाँ से होया। ये तो चवन्नी छाप ऐसे समझते हैं कि आपने इनके ही पैसे ले रखे, इन्होंने आपको क्रिमिनल बनाया। भाई साहब आपके दो लोन डिफॉल्ट हो गए, पाँच हो गए, चाहे पच्चीस हो गए। हमारे देश का कानून ने आपको जो अधिकार दिए हैं, जो राइट्स दिए हैं, जो संविधान ने आपको अधिकार दिए हैं, वो खत्म नहीं हो जाते। चाहे 25 लोन डिफॉल्ट हो गए और चाहे 25 के 25 की सारी किस्तें डिफॉल्ट होगी, तो कोई भी आदमी आपके साथ गाली गलोच नहीं कर सकता, आपकी बेइज्जती नहीं कर सकता, आपकी प्रतिष्ठा खराब नहीं कर सकता, आपसे ऊँची आवाज में बात नहीं कर सकता, आपके यार प्यारे रिश्तेदारों के पास फोन नहीं कर सकता। अगर वो ऐसा कर रहा है, वो इनलीगल काम कर रहा है, गैर कानूनी काम कर रहा है।
उसके पास ये इनका जन्म कैसे हुआ? भाई बैंक और एनबीएफसी कंपनी के पास इतने ऑन रोल कर्मचारी नहीं होते, एम्प्लॉयज इतने ज्यादा ऑन रोल नहीं होते, क्योंकि अगर इन चौवन्नी छापों को भी वो सैलरी पे रख लेगा तो उसका प्रॉफिट खत्म हो जाएगा। वो कॉस्ट कटिंग करता है बैंक और एनबीएफसी कंपनी, एक थर्ड पार्टी को हायर कर लेता है। और मेरे देखने में आया है इन चौवन्नी छापों की कोई तनख्वाह नहीं होती, कोई इनकी सैलरी नहीं होती, इनको मिलती है बैंकिंग की भाषा में उसको बोलते हैं इंसेंटिव, और सामान्य बोलचाल की भाषा में इसको बोलेंगे कमीशन। 10 से लेके 20 परसेंट तक इनको कमीशन मिलती है। यही कारण है कि आपको परेशान और हरास करते हैं। लेकिन अगर आपको बैंकिंग के बारे में पता है, आपको अपने राइट्स पता है, जो संविधान ने आपको अधिकार दिया है वो पता है, कानूनी अधिकार पता है, तो ये चौवन्नी छाप आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि इन चौवन्नी छापों को भी पता है कि हम गलत कर रहे हैं। अरे यार, जब चोर चोरी करने आता है, अगर वो बंदूक भी ले रहा है, पिस्टल ले रहा है, राइफल ले रहा है, तो भी उस चोर को पता है कि तू चोर है। डर उसके अंदर है। वो आपको तो पिस्टल से डरा रहा है, लेकिन उस चोर को पता है कि तू गैर कानूनी काम कर रहा है। अब अगर आप उसके उससे डर गए तो वो अपना काम करेगा ही। अगर आपने उसको कह दिया भाई तू चोर है, फिर वो पिस्टल बढ़ जाएगी उसकी दुकान के अंदर मुड़ के, वहाँ से साफ नौ दो ग्यारह होएगा वो। अगर आपको अपने राइट्स जानने हैं, चौवन्नी छाप के राइट्स जानने हैं, recovery agent decent advice लिख के वीडियो देखें, आपको पता लगेगा आपके क्या राइट्स और इन चौवन्नी छापों के क्या राइट्स हैं। सामान्य बोलचाल की भाषा में अगर मैं बात करूँ तो ये सुबह दिन निकलने के बाद और रात को दिन छिपने से पहले आपके पास फोन कर सकते हैं। आपकी गैर हाजिरी में आपके घर अंदर एंट्री नहीं कर सकते और आपकी हाजिरी में भी आपके घर के अंदर एंट्री नहीं कर सकते आपकी इजाजत के बिना। बाहर से बेल बजा सकते हैं, डिसेंट तरीके से बात करेंगे। ये नहीं है कि रात को 11 बजे कर देंगे या सुबह 6 बजे कर देंगे, रात में 12 बजे दारू पी क्या कर देंगे, जो कि चौवन्नी छाप अक्सर करते हैं। इनकी रिकॉर्डिंग करके सीधा एसपी साहब के पास इनकी शिकायत करें। आप ऑनलाइन मुकदमा भी इनके ऊपर दर्ज कर सकते हैं, कोर्ट में जाके मानहानि का दावा भी इनके ऊपर कर सकते हैं, जो कि गैर कानूनी काम और इनको इसमें सजा मिलेगी। और एक चीज और, सबसे पहले जो सबसे आसान तरीका है, अगर आपको चौवन्नी छाप तंग कर रहे हैं, सबसे पहले ब्रांच हेड को और जो इनका जोनल हेड है और जो बैंक का अम्बुड्समैन है, जैसे बीमा लोकपाल होता है ऐसे बैंकिंग लोकपाल भी होता है। उसकी मेल आईडी पे मेल करें, इनको तीनों को आपस में एक आदमी के पास मेल करके उसको सीसी में ले ले और उसमें ये लिखे, भाई ये चवन्नी छाप आपने मेरे पीछे लगा रखे हैं, ये गैर कानूनी गतिविधि में लिप्त हैं, मेरे को रास और परेशान कर रहे हैं, मैंने पैसा आपके बैंक का लिया था, मैं दे दूंगा, मैं कोई नीरव मोदी नहीं हूं, ना मैं विजय माल्या हूं जो देश से भाग जूंगा, और जो भाग गया उनका घंटा नहीं पटा थारे पे, उन्हें ले आना, अपने बाप ने ले लेना उससे साढ़े तेरह हजार करोड़ रुपए। अरे आपने कितने ले रखे हैं भाई साहब? पांच लाख, दस लाख, पांच करोड़, बीस करोड़, पांच, पचास करोड़, पांच सौ करोड़ रुपए ले रखे हैं क्या भाई? नहीं ले रखे, ना दिए नहीं पांच सौ करोड़ रुपए। उसको अपने बाप को साढ़े तेरह हजार करोड़ रुपए दे रखे, उससे लेने ना। मैं कह रहा यार बैंक में तो अगर जावे पेन भी बंद आ रहा है, दो रुपए का भी पेन आवे यार, वो दो रुपए के पेन ने तो बांध के रखा है, वो तो आदमी लेके नहीं भाग सकता वहां से। दस हजार करोड़, साढ़े तेरह हजार करोड़ रुपए लेके कैसे भाग गए भाई? तो अंडरस्टैंडिंग की बात है। आप उसको ये लिखे, भाई इसको मेरे पीछे से हटा चवन्नी छाप को, और नहीं तो भाई साहब आपको भी पार्टी बनाऊंगा। बैंक ने लगाया है, बैंक के एंड पे हो रहा है काम, मैंने इस चवन्नी छाप के पैसे नहीं लेने देने, ना मेरी इसके साथ कोई रंजिश है, ना ही मेरे को जानता बैंक ने या एनबीएफसी कंपनी जो भी लोन रखा, भाई आपने लगाया, आपको भी उनके खिलाफ भी उनको पार्टी बनाओ, तब इनको नानी याद आएगी। कंज्यूमर कोर्ट में भी आप केस कर सकते हैं इनके खिलाफ। आपके पास असीम पावर है, बहुत ज्यादा पावर है अगर आपको अपनी शक्ति का पता है। लेकिन वो क्या है, जो हिरण होता है ना, वो सारी उम्र खुशबू को ढूंढता रहता है, वो उसके अंदर ही है। आप अपनी ताकत को पहचानेंगे, अपने राइट्स को पहचानेंगे, अपने अधिकार को पहचानेंगे, तो ये चवन्नी छाप कुछ सौदा नहीं है। ज्यादा तू तड़ाक पावे, दो चार बंदे इकट्ठे करके इनकी दुकान में पेट्रोल के कोटन लगा दे यार, सौदा के हैं, माना तो न्यू नहीं समझ में आई। ये भाई ये कोई बदमाश थोड़ी है यार, ये तो उठाई कि नहीं। अगर ये बदमाश है तो किसी इंडस्ट्रियलिस्ट को डरा दे भाई, पचास करोड़ रुपए ले लेना उससे, अगर बदमाश है ये चवन्नी छाप। <laughs> ये तो शरीफ आदमी है, डराने के बदमाश बना रखे यार। ये तो ऐसे हैं जैसे गली में कुत्ते भौंके ना, मोहल्ले पड़ोस में आवारा कुत्ते भौंके हैं, वो ना आप कुछ बोलोगे तो वे पीछे लगना, पहाड़ भी ले में। और जो एक बार कगड़ा है जी भी भाग जान रखा, एक मिनट भी लगता है ना बोल कर देख, ये है क्या सौदा भाई?
अगर आपको इसी तरह की या किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत परेशानी किसी भी विषय पे किसी भी टॉपिक पे कोई, आप हमारे साथ टेलीफोनिकली भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पे नंबर आया हुआ है जो कि पेड सर्विस पेड सर्विस है। उसके अलावा फ्री Advice आपको चाहिए, आप लाइव में हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आप किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कोई भी Advice ले सकते हैं। हमें कोई गूगल सर्च नहीं करना, हमारा गूगल ही है हमारा खोपड़ा, इसके अंदर सारा सेव हो रहा है। इससे हम तुरंत प्रभाव से बताते हैं। आप लाइव में जब देखेंगे, जब ही मैं पढ़ता हूं और जब ही तुरंत प्रभाव से जवाब दे देता हूं। जय ससुराल वालों की।